नमस्कार दोस्तों, न्यूज लाइफ में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ खुश्बू सिंग और बिहार से जाली नोटों का एक बड़ा सौधागर पकड़ा गया है, ये मुझफर पूर का रहने वाला है, बिहार ट्रेन से ज्वारा था, सुल्तान खान इसका गिरफ्तार किया है, सुल्तान खान यूपी के आजमगर जुले के मुबारक पूर्थाना शेत्र का रहने वाला है, बुदवार को पटना के रेल एसपी प्रमूद कुमार मंडल ने प्रेस कॉन्फरेंस कर इसकी ज्वानकारे दी है, रेल एसपी ने बताया कि सुल्तान के अ दिल्ली समयत कई राज्यों के लोगों से है, यहां तक कि नेपाल भी वक कई बार आजा चुका है, सुल्तान जाली नोटों का बड़ा सौधागर है, इसका धंदा नोट को डबल करने के नाम पे चलता है, यानि कि यह जो धंदा चलाता था, यह दरसल नोट को डबल करने के नाम पे चलाता था, और 44 लाक रुपे एक बैंक अकाउंट से मिले हैं, जिसको अभी तक की पुलिस ने फ्रीज कर दिया है, तीन साथ ही अभी भी फरार है, नेपाल भी आना जाना रह चुका है, और साथी साथ दिल्ली से भी कनेक्शन है, आजम गड़का रहने वाला है, बिहार से पकड़ा गया, दिल्ली और नेपाल से कनेक्शन बताए जा रहे हैं, रेल एस्पी ने बताया कि पोपलानी और सुल्तान को आमने सामने बैठा कर पूछताच की जाएगी, दरसल दोनों का संबंध जाली नोटों के कारुबार से रहा है, आश्वंका है कि पतना से पच्पन लाक रुपए के जाली नोट की खेप को लेकर ही मघद एक्सप्रेस से नई दिल्ली जा रहा था, रेल एस्पी के अनुसाल जब उस बैक को बरामत किया गया तो खाली था, जाली नोट का धंदा करने के मामले में पारस कुमार पोपलानी की गिरफतारी भी हो गई पटना के सुल्तान जमाल रोड के होटल विक्की में ठहरा था, एक-एक महीने के लिए कमरा बुक करता था, होटल से ही वह नकली नोट के धंदे को डबलिंग के नाम से चलाता था, यानि की होटेल में एक-एक महीने के लिए कमरा बुक करके नकली नोट के धंदे को डबलि पोपलानी को गिरफतार कर लिया गया है और इन दोनों को बिठा कर अब आमने सामने पुलिस कह रही है कि पूछताच की जाएगी और माना जा रहा है कि दोनों का मकसद दरसल यही था और दोनों का कोई कनेक्शन हो सकता है इस पूरे मामले में चंडीगर के पारस कुमार पोपलानी से मगद एक्सप्रेस में बकसर आरपी एफ के दो जवान जाच के नाम पर पैसों से भरा बैग लेकर फरार हो गए थे घटना आठ मार्च की है पोपलानी पटना से नई दिल्ली जो आ रहा था पोपलानी इसकी शुकायत नई दिल्ली प बँठा दिया यानि कि दो लोग जो बकसर आरपी एफ के दो जवान के नाम पर जाच के नाम पर बैग लेकर भाग गये और उसके बाद पोपलानी जोब इसकी पुलिस को इंतला की तो उसके बाद ये पूरा मामला पुलिस के संग्यान में आया जिसके बाद आठ लोगों की S.I.T. बनाकर जौच लगातार चल रही थी और उसी जौच के दौरान सुल्तान खान को गिरफतार किया गया जिसका लगातार कनेक्शन बताया जा जिसके एक अकाउंट से 44 लाक रुपे मिले हैं 55 लाक रुपे लेकर ये दरसल दिल्ली जा रहा था बिहार से लेकिन उस बैग में कुछ भी नहीं मिला लेकिन पैसे डबलिंग के नाम पर ये पूरा धंदा चलाता था और अभी भी इसके तीन साती फरार हैं जिनको पुलिस जूंड रही है लगातार चापे मारी चल रही है और ये पूरा मामला आगे क्या अतूल लेता है क्या कुछ इस पूरे मामले में होता है वो देखने के लिए आप बने रही है निउस लाइफ के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेय करना बिल आपको इसका